क्या आप जानते हैं कि अगर आप खाना सही समय पर नहीं खाते हैं तो इससे आपकी सेहत को बड़ा नुकसान हो सकता है ये बात 100% सच है कि आप जो भी healthy खाना खाते हैं वो आपकी सेहत को तभी लगता है जब उसे आप सही समय पर खाएं अगर healthy खाना गलत समय पर खाएंगे तो उसका side effect उतना ही खतरनाग भी हो सकता है नमश्कार मैं हूँ अनुच शर्मा और आप सभी देख रहे हैं TV9 भारतवर्ष experts के मताबिक खाना खाने का सही समय और हर बार खाने के बीच का gap health के लिए बहतर माना जाता है तो चली अब ये जानते हैं कि आखिरकार खाने के बीच में कितना gap होना चाहिए भारत में चारतर लोग 3 बार खाना खाते हैं इसमें breakfast, दोपहर का lunch और रात का dinner शामिल है experts के मताबिक एक बार खाना खाने के कम से कम 4 घंटे बाद ही खाना खाना चाहिए क्योंकि खाना पचने में इतना ही समय लगता है सुबे के breakfast और रात के dinner के बीच कम से कम 12 घंटे का gap होना चाहिए क्योंकि हर किसी व्यक्ति के सुबे उठने का वक्त अलग-अलग होता है ऐसे में खाना खाने का rule भी बदल जाता है सुबे उठने के कम से कम 3 घंटे बाद नाश्ता जरूर कर लेना चाहिए अब सबसे जरूरी बात ये है कि breakfast कभी भी avoid ना करें क्योंकि आज भागती हुई lifestyle में या फिर बोलें busy schedule के कारण सुबे का नाश्ता लोग skip कर देते हैं जो कि बहुत ही गलत है सुबे का नाश्ता health के लिए सबसे जरूरी माना जाता है नाश्ते का सबसे perfect time सुबे 7 बजे से 9 बजे तक होता है कई लोग सुबे का breakfast दोपहर के lunch के वक्त करते हैं यह है gastritis, acidity और bloating जैसी समस्याओं का कारण बन सकता है अब एक सवाल सबके मन में रहता है कि lunch कब करें आखिरकार lunch का perfect time क्या होता है सही समय पर breakfast करने के बाद दोपहर का lunch साड़े 12 बजे से लेकर 2 बजे तक कर लेना चाहिए ऐसा इसलिए क्योंकि इस समय metabolism तेजी से काम करता है इस समय किया गया lunch सही तरेके से digest हो जाता है अगर कहीं busy हैं तो 3 बजे तक दोपहर का खाना खा लेना चाहिए लेकिन इससे ज़्यादा देर समस्याओं का कारण बन सकता है अगर दोपहर का खाना इससे भी ज़्यादा देरी से खाते हैं तो वजन तेजी से बर सकता है पेट में समस्याओं हो सकती है और इससे खाना भी सही तरह से पच्टा नहीं है इसलिए सही समय पर lunch करना बेहर ज़रूरी है चलिए आप ये जानते हैं ज़्यादा तर लोग confused रहते हैं कि रात का dinner कप करें रात में सोने से कम से कम 2 से 3 घंटे पहले ही खाना खा लेना चाहिए अब ये मत समझियेगा कि आप अगर रात को 2 बजे सोते हैं तो खाना भी ग्यारा बजे खाएं भले ही किसी कारण वर्ष सोने में लेट हो जाएं लेकिन खाना शाम को 7 से 8 बजे तक खा लेना चाहिए। यह सबसे सही समय माना जाता है। रात में देर से खाना पाचन को बिगाड़ने का एक कारण बन सकता है। इसके अलावा लेट से खाना खाना, स्ट्रेस और डिप्रेशन वाले हॉर्मन्स को भी पैदा कर सकता है। इससे नीद खराब होती है और पेट में चर्बी भी बढ़ सकती है। आशा करता हूँ यह जानकारी और यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। तमाम और इंट्रेस्टिंग वीडियो को देखने के लिए आप सभी देखते रहे हैं। टीवी नाइन भारतवार्श।